मुख्यमंती डॉक्टर मोहन यादव शुकरवार याने कि आज के दिन टीकमगड पहुचे जहां पर उन्होंने भाजबा प्रत्याशी वीरेंद्र कुमार खटीक के समर्थन में रोडशो किया है करीब 3 किलोमीटर लंबे रोडशो के समापन के बाद हैली पेट जाते समय सिविल लाइन रोड़ पर सड़क किनारे लगे गन्ने के ठेले के पास काफिला रुकवाया गन्ने का जूस पिया और पार्टी के कारेकरताओं को भी पिलवाया मीडिया से रूबरू होते हुए यादव ने कॉंग्रेस पर निशाना साथते हुए कहा कि राहूल गांधी देश को तोड़ने की बात करते हैं